हेलो फ्रेंड्स, तो आज बनाते हैं जन्माष्टमी स्पेशल मावा नारियल पाक। ये मैं मावा डाल के बनाऊंगी। ये जन्माष्टमी में खासकर ये वाला स्वीट डिश बनाई जाती है भगवान जी को भोग लगाने के लिए। तो चलिए झटपट से देख लेते हैं ये कैसे बनाना है। तो नारियल पाक बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक नारियल लिया है। ये मीडियम साइज का नारियल है और अब इसको हम ग्रेटर की सहायता से इसे ग्रेट कर लेंगे। आप बड़े साइज से करना चाहते हैं या छोटे साइज से, टोटली ये ऑप्शनल है। जैसे आपको अच्छा लगता है आप वहाँ से इसे ग्रेट कर सकते हैं। मैं बड़े साइज से कर रही हूँ ताकि थोड़े से नारियल के पीसेस अच्छे लगते हैं बड़े वाले, तो उसे ग्रेट कर लेते हैं। और अब मैंने यहाँ पे देखिए ये ग्रेट कर लिया है नारियल। और मैंने यहाँ पे एक साइड कढ़ाई गरम करने के लिए रखी थी लो फ्लेम पे, तो इसको अभी हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे। थोड़ा सा नारियल जो है ना फ्रेश हो जाता है एक बार रोस्ट करने से। इसका कलर चेंज नहीं करना है हमको, हल्का सा करना था। देखिए दो तीन मिनट हो गए और मैंने इसको निकाल लिया है। तो सिंपल फ्रेश करने के लिए ही इसे रोस्ट करना है। अब सेम कढ़ाई पे ही मैं यहाँ पे दो बड़े चम्मच पोख्ता ले रही हूँ, खसखस पॉपी सीड, तो इसे भी हम ड्राई रोस्ट कर लेंगे। ये जो नारियल पाक है ना थोड़ा सा हेल्दी बन जाता है खसखस डालने से, तो इसीलिए डाल रही हूँ। टोटली ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो आप डालिए, वरना आप स्किप कर सकते हैं। इसे भी दो तीन minute low to medium flame पे ही हमें इसे रोस्ट करना है। इसे भी निकाल लेंगे अभी हम लोग। बहुत टेस्टी लगता है पोख्ता से नारियल पाक, इसीलिए मैं डाल रही हूँ। अब मैंने सेम कढ़ाई पे ही एक चम्मच घी डालूंगी यहाँ पे मैं, और ये घी मेल्ट हो गया है। अब मैंने यहाँ पे ये जो गोंद है, ये गोंद लिया है जिसके हम लोग विंटर में लड्डू भी बनाते हैं, पिन्नी में ज़्यादातर बनाई जाती है। तो यहाँ पे दो चम्मच मैंने लिया है और थोड़ा-थोड़ा करते हुए मैं इसको लो टू मीडियम फ्लेम पे इसको फ्राई कर लूँगी ताकि ये अच्छे से फूल जाए। इतना हमको फ्राई करना है। तो ये देखिए हो गए हैं फ्राई और मैंने इसको निकाल दिया। तो देखिए ये अपने साइज़ से दुगने हो गए हैं, तो निकाल लेंगे इसको भी और ऐसे ही मैं सारे रोस्ट कर लूँगी। ये भी रोस्ट हो गए हैं मेरे। यहाँ पे मैंने दो चम्मच लिया है, बाकी टोटली ऑप्शनल है। अब जो ये मेरा बचा हुआ घी है इसमें मैं दो चम्मच मखाने ले रही हूँ और इसमें भी मैं लो टू मीडियम फ्लेम पे ही इन मखानों को भी रोस्ट कर लूँगी। तो देखिए ये भी रोस्ट हो चुके हैं, क्रिस्पी हो गए हैं मखाने। तो मैं ये भी डाल निकाल देती हूँ। यहाँ पे आप ड्राई फ्रूट्स जो डालना चाहते हैं, बादाम काजू कुछ भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पे सिर्फ पंच पाक बनाया है, पंचमेवा पाक, तो पांच चीज़ें मैं यहाँ पे डाल रही हूँ। तो ये हो गए हैं। अब इन्हें हम लोग क्रिस इसको इस तरीके से तोड़ लेंगे, सारे इसके पीसेस कर लेंगे छोटे-छोटे से।
और यहाँ पे जो मेरे पास एक चम्मच घी बचा है, एक चम्मच घी मैंने डाला है कढ़ाई पे और ये मैंने 250 ग्राम खोया लिया हुआ है। इस खोए को टुकड़ों में तोड़ के हम लोग यहाँ पे कढ़ाई पे डाल देंगे। खोया आप आराम से मार्केट में मिल जाता है, तो आप वहाँ से हलवाई की दुकान से ले सकते हैं। तो मैंने अभी मार्केट से लाके ही मैं खोया डाल रही हूँ। इसे भी हम लोग भून लेंगे थोड़ी देर, क्योंकि जो मार्केट में होता है ना ये कच्चा खोया होता है और उससे हमारी मिठाई जल्दी ख़राब हो जाएगी अगर हम कच्चा खोया डाल देंगे। तो इसीलिए यहाँ पे अगर खोए को हम अच्छे से भूनेंगे तो उससे क्या होगा, हमारी जो ये नारियल पाक है ना काफ़ी लंबे टाइम तक चलता है। इसे आप स्टोर करके रख सकते हैं और जन्माष्टमी के बाद भी आप इसे enjoy कर सकते हैं। नारियल पाक को बहुत टेस्टी बनता है, भगवान जी को भी भोग लगा सकते हैं आप लोग। तो इसे मैं भून रही हूँ लो टू मीडियम फ्लेम पे। तो देखिए ये मैंने अच्छे से भून लिया है और इसका हल्का सा कलर भी चेंज हो गया है। तो इतना ही हमको यहाँ पे भूनना है। तो ये हो चुका है। अब मैं यहाँ पे चीनी लूँगी। तो मैं यहाँ पे एक कटोरी चीनी ले रही हूँ। यहाँ पे मैं नॉर्मल जो चीनी होती है ना वो डाल रही हूँ। अगर आप चाहें तो पिसी हुई चीनी भी डाल सकते हैं। अब चीनी को हमें अच्छे से मेल्ट करना है। थोड़ा सा मेल्ट करने के बाद अगर ये जल्दी मेल्ट नहीं होती है तो आप इसमें आधा गिलास दूध डाल सकते हैं, जिससे कि चीनी जल्दी मेल्ट हो जाएगी और एक हेल्दी नारियल पाक बन जाएगा। तो देखिए मैंने यहाँ पे आधा गिलास दूध डाला था, वो मैं रिकॉर्ड करना भूल गई थी। तो देखिए कितना अच्छा ये मिक्सचर इसका तैयार हो चुका है। चाशनी बनाने की अलग से ज़रूरत नहीं है। अगर आप खोया नहीं डालते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, एक कटोरी चीनी की आप चाशनी बना के चाशनी में आप ये सारी चीज़ें डाल सकते हैं। लेकिन मैं थोड़ा सा हेल्दी और अच्छा बना रही थी तो इसीलिए खोया डाला है और ये अच्छे से लिक्विडी फॉर्म पे आ चुका है। आधा गिलास दूध डालने के बाद थोड़ा सा और हम इसे पका लेंगे। तो बस अब मैंने यहाँ पे एक चम्मच काली मिर्च पाउडर वो लिया है। अगर आपके पास सफ़ेद मिर्च पाउडर है तो आप उसको क्रश करके डाल दीजिए। इससे ना हमारा जो नारियल पाक है इसका टेस्ट बहुत अच्छा इन्हेंस हो जाता है, जो हमने मीठा डाला है। तो ये मैंने काली मिर्च डाली है, मेरे पास नहीं थी सफ़ेद मिर्च तो इसीलिए मैंने काली डाली है। और अब मैं यहाँ पे जो ये मैंने तैयार करके रखे हुए मिक्सचर ये सारे इसमें ऐड कर दूँगी। सबसे पहले मैंने ये नारियल और जो पोख्ता फ्राई करके रखे थे तो इन्हें हम लोग यहाँ पे डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और फ्लेम अभी मैंने एकदम से लो रखी हुई है यहाँ पे, तो इसे अच्छे से मिक्स करते हुए डाल करेंगे अच्छे से, ताकि ये अच्छे से नारियल के साथ मिक्स हो जाए। और खुशबू इतनी अच्छी आ रही है ना कि मैं आपको बता नहीं सकती। जैसे मैंने नारियल डाला खोए में। अब जो मैंने ये मिक्सचर बना के रखा था मखाने और गोंद को, देखिए मैंने इतने छोटे पीसेस किए हैं इसके। आप चाहें तो मिक्सी में भी कर सकते हैं, दरदरा रखना है बस, ज़्यादा महीन नहीं करना है।
तो यहाँ पे मैं इसको भी डाल देती हूँ। इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे और एक दो मिनट इसको हम लोग पका लेंगे। खोए के जो चाशनी हमने खोए वाली चाशनी बनाई है इसके संग, ताकि अच्छे से मिक्स हो जाए। देखिए ये जमने वाली कंसिस्टेंसी में आ चुकी है हमारी नारियल पाक। तो ये परफेक्ट है, इतना ही हमको यहाँ पे पकाना है। तो अब मैं यहाँ पे एक प्लेट तैयार कर लेती हूँ, उस पर घी लगा लेती हूँ प्लेट में। और ये मिक्सचर मेरा तैयार हो चुका है। अब इसे हम प्लेट में जमने के लिए रख देंगे। तो ये मैं खाली कर लेती हूँ और ये देखिए मैंने इसको सेट होने के लिए रख दिया है प्लेट में। तो मैंने इस तरीके से सेट किया है। बाकी पीसेस डिज़ाइन आप जैसे भी सेट करना चाहते हैं वैसे कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे इतना मोटा रखा है, ये टोटली ऑप्शनल है कितनी थिक आपको चाहिए और कितनी पतली आपको चाहिए। तो इसे मैं अभी आधे घंटे के लिए रख देती हूँ सेट होने के लिए। तो देखिए आधा घंटा हुआ है, अभी ये ठंडा नहीं हुआ है, बस ये हल्का गुनगुना है, अभी हल्का गर्म है। तो क्या करेंगे हम, इस गर्म में हम लोग ना इसमें निशान लगा लेंगे बर्फ़ी के, जैसा डिज़ाइन आपको चाहिए। तो एक बार हम इसमें चाकू से निशान लगा देंगे, क्योंकि जब ये जम जाती है ना तो उसके बाद इसको कट करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो अभी हम एक बार हल्का हल्का इसमें निशान लगा लेंगे जितना हमको साइज़ बर्फ़ी का चाहिए। तो जैसा डिज़ाइन आपको चाहिए यहाँ पे आप वो डिज़ाइन में यहाँ पे निशान लगा के रख दीजिए। तो ये मैंने इस तरीके से रखे हैं, चौखट निशान लगाए हैं बर्फ़ी वाले नारियल पाक में। तो ये मेरे निशान लग चुके हैं। अब मैं इसको एक से दो घंटे के लिए सेट होने के लिए रख दूंगी, उसके बाद हम पीसेस करेंगे। तो देखिए दो घंटे के बाद मैंने इसको निकाला है और ये अच्छे से सेट हो चुकी है बर्फ़ी। बस एक बार जो हमने ये कट के निशान लगाए थे ना, एक बार और हम चाकू इस पर अच्छे से घुमा देंगे ताकि ये थोड़ा सा लूज़ हो जाए और पीसेस निकालने में आसानी हो जाएगी। तो ये मैंने कर लिया, एक पीस मैं निकाल के दिखाती हूँ आपको। ये देखिए कितने आराम से और कितनी जल्दी ये निकल गया। और देखिए कितना अच्छा डिज़ाइन, कितना अच्छा बर्फ़ी का टेक्सचर आया है, बिल्कुल भी नहीं टूट रही है और बहुत अच्छे से ये पीसेस निकल रहे हैं। और अगर आप चाहें तो उसको हल्का सा गैस के ऊपर रख के प्लेट को हल्की सी गुनगुनी गर्म कर सकते हैं, तो ये और जल्दी पीसेस निकल जाते हैं। तो ये देखिए कितनी अच्छी बर्फ़ी बनके तैयार हुई है नारियल पाक जन्माष्टमी स्पेशल। तो ये मेरी आज की Recipe थी जन्माष्टमी के लिए। तो ये बहुत आसान है, मैंने इसमें गोंद मखाने डाले हैं, तो ये हेल्दी Recipe भी है। तो ये मैंने सर्व कर लिया है। तो आप लोग भी एक बार इस तरीके से मावा नारियल पाक ज़रूर बनाइए। और देखिए मैं आपको एक तोड़ के दिखाती हूँ, बिल्कुल अंदर से सॉफ्ट और मुंह में घुलने वाली ये खोया बर्फ़ी बनी है। तो आप लोग भी इस जन्माष्टमी में, इस त्यौहार में, इस फेस्टिवल में आप बनाइए। आप इसे किसी भी फेस्टिवल में बना सकते हैं, आप चाहे दिवाली में बनाइए, चाहे कोई भी फेस्टिवल में। अब तो फेस्टिवल सीजन स्टार्ट हो गया है। तो आपने ये पूरी वीडियो देखी उसके लिए धन्यवाद। अगर आपको ये Recipe अच्छी लगे तो प्लीज़ मुझे एक कमेंट और लाइक ज़रूर कर दीजिए।